तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर, व्हाट्सएप में घड़ी का निशान क्यों आता है, इसे हटाते कैसे हैं, इससे होता क्या है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर रिज की चैट है और इसकी डीपी के ऊपर घड़ी का निशान आ रहा है। मैं इस चैट को ओपन करता हूं तो आप देखेंगे यहाँ पर भी डीपी के ऊपर घड़ी का निशान आ रहा है। ठीक है, तो ये क्यों आता है पहले मैं वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों व्हाट्सएप में एक सेटिंग होती है डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग। अगर वो सेटिंग आप ऑन कर देंगे तो चैट के ऊपर घड़ी का निशान आ जाएगा। और ये सेटिंग आप इंडिविजुअल चैट के लिए ऑन कर सकते हैं और सभी लोगों के लिए भी ऑन कर सकते हैं। जिसकी भी चैट पर आप ये सेटिंग ऑन करेंगे उसकी डीपी पे घड़ी का निशान आ जाएगा और उसके व्हाट्सएप में भी आपकी डीपी पर घड़ी का निशान आ जाएगा। ठीक है, तो पहले मैं आपको ये दिखा देता हूं कि डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग आपको कहां पर दिखाई देगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर राहुल की चैट है। अभी आप देख सकते हैं इसकी प्रोफाइल पर घड़ी का निशान नहीं आ रहा है। ठीक है, तो उसकी चैट को मैंने ओपन किया, ऊपर मैंने नाम पर क्लिक किया। अब मैं यहाँ पे नीचे आता हूं तो आप देखेंगे यहाँ पर एक सेटिंग मिल रही है डिसअपेयरिंग मैसेजेस। आप देख सकते हैं यही दोस्तों वो सेटिंग है जिसे ऑन करने पर घड़ी का निशान आ जाता है। तो यहाँ पर इस सेटिंग को मैं ओपन करता हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चार ऑप्शन मिल रहे हैं, 24 घंटे, 7 दिन, 90 दिन और ऑफ। ठीक है, अगर ये सेटिंग ऑफ रहेगी दोस्तों तो डीपी के ऊपर घड़ी का निशान नहीं आएगा। लेकिन अगर आप ये सेटिंग को ऑन करते हैं 90 दिन के लिए, 7 दिन के लिए या 24 घंटे के लिए, जैसे कि मैं 24 घंटे के लिए ऑन कर देता हूं, तो अब दोस्तों क्या होगा, मैं यहां से बैक आता हूं तो आप देखेंगे राहुल की डीपी के ऊपर घड़ी का निशान आ गया, जैसे कि आप देख सकते हैं। ठीक है, यहां पर आप देख सकते हैं घड़ी का निशान आ गया। जैसे ही आप डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग को ऑन करेंगे घड़ी का निशान आ जाएगा। अब राहुल के मोबाइल में व्हाट्सएप के अंदर मेरी डीपी पर भी घड़ी का निशान आ गया होगा। यहां पर मैं आपको दिखाता हूं, दूसरा मोबाइल है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अब घड़ी का निशान आने के बाद दोस्तों होता क्या है, अगर आप डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग को ऑन कर देते हैं 24 घंटे के लिए, 7 दिन के लिए या 90 दिन के लिए, तो उससे होता क्या है तो वो भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि राहुल की चैट में मैंने डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग को ऑन कर दिया है, घड़ी का निशान भी आ गया है। अब यहाँ पर मैं राहुल से चैट कर रहा हूँ, मैंने मैसेज सेंड किया, राहुल ने मैसेज को रिसीव कर, कर लिया और रिप्लाई भी कर दिया। ठीक है, इस तरह से हम चैट कर रहे हैं, फोटो वीडियो सेंड कर रहे हैं। तो दोस्तों ये सारी जो चैट होगी वो 24 घंटे के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, डिसअपेयरिंग मैसेजेस सेटिंग का यही काम होता है। अगर आपने 7 दिन के लिए ऑन किया है तो 7 दिन के बाद सारी चैट डिलीट हो जाएगी, 90 दिन पर सेट किया है तो 90 दिन पर सेट हो जाएगी। अब दोस्तों ये जो डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग है आपने ऑन की है तो आपका दोस्त भी इसे ऑफ कर सकता है, अगर आपके दोस्त ने ऑन की है तो आप भी इसे ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप घड़ी का निशान हटाना चाहते हैं तो कैसे हटाएंगे, आपको चैट को ओपन करना है, प्रोफाइल पर क्लिक करना है, डिसअपेयरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग को ओपन करना है, यहाँ पर इसे ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद आप बैक आएंगे, आप देखेंगे डीपी से यहाँ पर घड़ी का निशान हट गया है। ठीक है, और जिसके चैट में आपने ये ऑन किया, ऑफ किया है सेटिंग को, उसकी चैट में भी दोस्तों आपकी डीपी से घड़ी का निशान हट जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यही काम होता है डिसअपियरिंग मैसेजेस सेटिंग का, जिसकी मदद से आप सभी चैट को ऑटोमेटिक डिलीट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर कोई भी नया बंदा आपको मैसेज करता है तो उसकी डीपी पर भी घड़ी का निशान आ जाता है खुद ब खुद ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो ये क्यों हो रहा है, इसे कैसे ऑफ करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग्स पर क्लिक करना है, प्राइवेसी पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर नीचे आना है तो आपको सेटिंग मिलेगी डिफॉल्ट मैसेज टाइमर, आपको इसे ओपन करना है और इसे ऑफ कर देना है, जैसे मैंने ऑफ कर रखा है। इसे आप ऑफ करके रखेंगे तो इसके बाद दोस्तों कोई भी नया बंदा आपको मैसेज करेगा तो डिसअपियरिंग मैसेजेस वाली सेटिंग जो है वो ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगी और घड़ी का निशान नहीं आएगा। तो अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर कीजिए।